पहले तो वीडियो देख रहे हैं सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज किसी वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे इस तरी संबंद के दुरान सफेद पानी छोड़ती है यह पुरुष से अलग होता है या पुरुष के जैसा ही होता है आप इस वीडियो में देखें लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग हमारी वीडियो देख रहे हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब व्यू कर लीजेगा और साथ लगे बेल के आइकन पे क्लिक करना मत भूलना ता जो हमारी हर वीडियो का नौटिफकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके दोस्तो जब कोई इस तरी किसी पुरुष के साथ संबंद बनाती है तो शुरू शुरू में उसके अंग सुखे होते हैं और उसे मजा भी नहीं आता जैसे जैसे पुरुष की गती तेज होने लगती है वैसे वैसे इस तरी को मजाने लगता है और इस तरी का अंग गीला होने लगता है इस तरी के अंग में से निकला हुआ पानी पुरुष जैसा ही होता है पर पुरुष से कम होता है इस्तरी के अंग में से कुछ बूंद पानी धीरे धीरे निकलता है वहे भी बाहर नहीं आता जब किसी इस्तरी को संबंद बनाने की थड़ रहती है और उनके पार्टनर जब उनके पास नहीं होते हैं तो ऐसे में कुछ इस्तरी है अपनी उगलियों की साइता से अपने अंगों को सहलाती है और उनके उगलियों से होई गर्शन से उनके अंगों में से पानी निकलता है यह पानी उस टाइम निकलता है जब इस्तरी को मज़ा आने रखता है अभी कभी इस्तरीयां गाजर, मूली, बैगन का सहारा ले लेती है जिससे उन्हें और भी ज्यादा मज़े की अनुवती होती हैं इसके लिए बजार में बहुत से यंपर खिलोने उपलब्द हैं महिलाएं अधिकतर अभिनका ही सहारा लेने लगी हैं तो उनके अंग में से बहुत ज़्यादा पानी निकलने लगता है और उनसे सफेद रंग का बहुत ज़्यादा पानी बाहर आ जाता है यह प्रक्रिया एक घंटे में 3-4 बार लड़की के साथ हो जाती है दोस्तो हम आपको बता दें कि जिन मही लाओं की उमर 40-50 के बीच में रहती है उनके पार्टनर या उनके पती उनको कम टाइम दिने लगते हैं यह अपते में या 15 दिनों में एक बार ही संबंद बना पाते हैं ऐसे में उनस्तरियों के साथ यदि कोई पुरी संबंद बनाए तो उनका पारी बहुत ज़्यादा बाहर निकलता है अब तक के लिए इतना ही जल्दी मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ अब तक के लिए आप देखते रहें हेल्थ किया धन्यावाद